Good evening friends, welcome to share market charts. Share market chart channel पर आपका स्वागत है। तो आज हम जो एनालिसिस करने वाले हैं वो ipo stocks पर एनालिसिस करने वाले हैं, ठीक है। आज मैंने टेलीग्राम में बताया था कि अगर आपकी कुछ क्वेरी रहेगी तो जो कल का वीडियो था उसके कमेंट सेक्शन में आपका स्टॉक का क्वेरी कर सकते हो। तो उसमें जो क्वेरीज लिया है मैंने आज, उसमें जो पहला क्वेरी लिया है, पहले हम लोग क्वेरी देखते हैं, उसके बाद ही हम लोग जो आईपीओ के जो स्टॉक्स है उनका एनालिसिस करते हैं। तो पहला जो सब्सक्राइबर का जो क्वेरी था वो प्रिंस पाइप के ऊपर था। शाहजाद अली ने आ, ये क्वेश्चन पूछा था कि प्रिंस पाइप में क्या करे। तो प्रिंस पाइप का चार्ट हम लोग अभी देखते हैं। ये देख सकते हैं प्रिंस पाइप का चार्ट है, बराबर। ये चार्ट मैंने जो दिया था वो 650 के रेंज में मैंने बाइंग के लिए दिया था, बराबर। और उसने परफेक्ट जो रेजिस्टेंस जोन था सिक्स फोर्टी नाइन फोर्टी के आसपास उसका रेजिस्टेंस इसने फेस किया है। अभी इसमें जो मोमेंट आएगा वो 720 और 750 के ऊपर ही अच्छा खासा मोमेंट आएगा, ठीक है। अभी एक ऐसा पर पूरा मोमेंट कर दिया तो ये थोड़ा रिट्रेस करके ऊपर जाएगा, बराबर। एक तो रिट्रेस करके जाएगा, नहीं तो सीधा ये सपोर्ट के पास आएगा। तो इसमें भी वेट और वेट एंड वॉच करने का है। इसका मैं चार्ट अभी दिखाता हूँ आपको। सेकंड जो सब्सक्राइबर का जो स्टॉक सिलेक्शन था उसमें मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ बिरला सॉफ्ट का। तो बिरला सॉफ्ट का जो चार्ट है हम लोग अभी देखते हैं। सब्सक्राइबर कौन थे? संजय कड़े खड़े, ठीक है। तो बिरला सॉफ्ट में आप देख सकते हो अभी क्या हुआ है। ये जो ब्लू कलर का जो लाइंस मैंने ड्रॉ किया है इसको क्या बोलते हैं, अप ट्रेंड चैनल पैटर्न, ठीक है। और एक मैंने अपर साइड में ना दो रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ किए हुए, तो मुझे क्या पता चल रहा है कि अपर साइड में रेजिस्टेंस क्या है। तो मुझे जो बिरला सॉफ्ट में रेजिस्टेंस दिख रहा है वो 428 से लेके 433 का रेजिस्टेंस दिख रहा है, बराबर। अभी स्टॉक ने क्या किया, आज अच्छा खासा नीचे आया था पर फिर से ऊपर गया और रेजिस्टेंस फेस किया 428 का। तो अभी ये क्या कर सकता है, एक तो इसको नीचे नीचे आ सकता है, ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके फिर एक बाउंस बैक ले लेने का प्रयास कर सकता है, क्योंकि इसका जो ब्रेकआउट था रेजिस्टेंस का वो पावरफुल नहीं था, ठीक है। इसने क्लोजिंग नीचे आके दी है तो इसके चांसेस है कि नीचे आए और इधर से एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दे सके। आज का जो हमारा तीसरा सब्सक्राइबर का एक क्वेरी था, उन्होंने नाम नहीं लिखा है उधर, तो उनका एक सवाल था ईकेसी पर, ठीक है, ईकेसी स्टॉक पर। इसका नाम है एवरेस्ट कांटो सिलेंडर। तो इसमें मैंने जो एनालिसिस किया वीकली टाइम फ्रेम में किया, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम में कुछ समझ नहीं आ रहा था, तो बड़े टाइम फ्रेम में एनालिसिस किया तो मुझे एक रेजिस्टेंस जोन मिला है इसमें।
126 से लेके 133 का एक रेजिस्टेंस जोन एवरेस्ट कांटो में बना हुआ है, ठीक है। अभी ये क्या कर सकता है, ये तो एक तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेगा और फिर ब्रेकआउट दे सकता है, नहीं तो अगर ट्रेंड लाइन भी ब्रेक होता है तो नीचे के साइड में जो सपोर्ट दिख रहा है वो 81 से लेके 88 तक का सपोर्ट दिख रहा है। बट ये अगर इधर से ट्रेंड लाइन से बाउंस बैक लेगा तो एक अच्छा खासा ऊपर के साइड में टारगेट हमको देखने को मिल सकता है। तो चलिए आज हम नेक्स्ट वीक के लिए जो ipo stocks मैंने सिलेक्ट किए उसका एनालिसिस करते हैं। उन उनमें से मेरा जो पहला स्टॉक है क्राफ्ट्समैन है, then Heranba industries, Nureco, RailTel and Indigo Paints. तो चलिए जल्दी से टाइम नहीं वेस्ट नहीं करते और क्राफ्ट्समैन का एक चार्ट देखते हैं। ये देखो मैंने डेली टाइम फ्रेम में इसका एनालिसिस किया है, तो इसमें आप देख सकते हो कि अपर साइड में एक सपोर्ट जोन दिख रहा है 2135 से लेकर 2176 का, ठीक है। और जो नीचे सपोर्ट जोन दिख रहा है 1838 से लेकर 1862 का। ये जो मैंने एक लाइन ड्रॉ की है ब्लैक कलर का, ये क्या कर रहा है, इसमें एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, बराबर। अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तभी हमको एक ऊपर के साइड में ये रेजिस्टेंस नेक्स्ट फेस करने को मिलेगा जो हमारा रहेगा नेक्स्ट टारगेट। बट इसका जो चांस है वो नीचे, नीचे आने का भी चांस है, ऊपर आने का भी चांस है। तो इसमें हम लोग अभी जल्दबाजी नहीं करेंगे क्योंकि स्टॉक अभी साइडवेज में चल रहा है और मिडल में प्राइस है। हम लोग एंट्री कब करेंगे, अगर हमको सपोर्ट के पास मिला तभी हम एंट्री करेंगे, और अगर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर जो रेजिस्टेंस है उसके ऊपर ब्रेकआउट देता है तभी हम लोग ये टारगेट के लिए इसमें एंट्री कर सकते हैं। आज का हमारा जो सेकंड स्टॉक है आईपीओ का वो है हेरम्बा इंडस्ट्रीज का। इसमें आप लोग देख सकते हो कि ऊपर के साइड में एक रेजिस्टेंस लाइन है और नीचे की लाइन में सपोर्ट है। सपोर्ट के पास क्या करते हैं तो बाय करते और रेजिस्टेंस के पास सेल करते, ठीक है। अभी इसमें क्या हो रहा है, स्टॉक अभी सपोर्ट के पास है, ठीक है। अगर ये सपोर्ट को टच करता है और एक बुलिश कैंडल बनाता है तभी इसमें बाय का हम लोग एंट्री कर सकते हैं फॉर द टारगेट 860 के आसपास, ठीक है। मतलब हम हमारा जो एंट्री रहेगा वो 780 से लेके रहेगा और ऑलमोस्ट 80 से 100 पॉइंट का इसमें हम लोग को एक टारगेट देखने को मिल सकते हैं एज ए Swing Trading में। अभी आप लोग जो चार्ट देख रहे हो nureca लिमिटेड का है, ठीक है। इसमें जो एनालिसिस किया है मैंने वो डेली टाइम फ्रेम में किया है। आप देख सकते हो कि सपोर्ट रेजिस्टेंस जोन आपको सिंपली दिख रहा है, ठीक है। ये जो स्टॉक मैं अभी थोड़ा मिनी कम करता हूँ, ये स्टॉक ने एक अच्छा खासा मूवमेंट दिया है, ठीक है। और ये स्टॉक क्या कर रहा है अभी टाइम वाइज करेक्शन कर रहा है, बराबर। इसमें करेक्शन चालू है तो इसलिए इसमें मूवमेंट नहीं हो रहा है। तो इसमें जो मुझे रेजिस्टेंस जोन दिख रहा है वो 1750 से लेकर 1792 का एक रेजिस्टेंस जोन दिख रहा है। और नीचे मैंने एक ब्लैक कलर का लाइन ड्रॉ की, इसको बोलते हैं ट्रेंड लाइन। ये एज ए सपोर्ट का इसमें काम कर रहा है। तो इसको अगर ऊपर जाना होगा तो इसको एक सपोर्ट के पास आके फिर बाउंस बैक लेने को मिल सकता है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक करते हैं तो डाउन साइड में ये जो लेवल्स दिख रहे हैं 1450 से लेकर 1474 का इसमें सपोर्ट है।
अभी जो चार्ट लोड हुआ है उसका नाम है RailTel corporation of India limited, ठीक है। इसमें जो एनालिसिस किया है ना वो डेली टाइम फ्रेम में किया है। आप टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर एनालिसिस करते हो तो आपको आउटपुट अच्छा देखने को मिल सकता है। तो मैंने इसमें क्या किया है, एक ट्रायंगल पैटर्न बना हुआ है, ठीक है। इसमें तो मैंने खाली सिंपली किया कि एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो कि अभी ये ट्रायंगल पैटर्न में चल रहा है और नीचे जो ट्रेंड लाइन दिख रही है वो एज अ सपोर्ट का काम कर रही है। तो अगर ये स्टॉक आपको 120, 123 के आसपास अगर मिलता है तो आप इसमें बाइंग का एंट्री कर सकते हैं, बट उसमें थोड़ा बुलिश कैंडल थोड़ा कंफर्मेशन मिलना चाहिए, ठीक है। और ये टारगेट आप इस जो ऊपर का लेने उधर तक कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपका जो एंट्री रहेगा वो बॉटम के पास रहेगा। तो अगर ये ब्रेकआउट देता है तो हमको जो टारगेट इसमें देखने को मिलेगा 151 से लेके, पहला टारगेट तो इसमें मेरे को 151 दिख रहा है, जो दूसरा टारगेट है 169 और जो तीसरा टारगेट है मुझे 185 तक का टारगेट इसमें दिख रहा है। तो ये स्टॉक भी आप वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो। आज का जो हमारा आखिरी आईपीओ का स्टॉक एनालिसिस है वो indigo paints है। अगर आपको वीडियो एनालिसिस अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो indigo paints में हम देख सकते हैं कि स्टॉक जो चले साइडवेज में चल रहा है, ठीक है। हम मैं चार्ट चार्ट का साइज थोड़ा कम करता हूँ। ये देख सकते हैं कि चार्ट चार्ट को जो लेवल है indigo paints में जो लेवल है 2635 से लेकर 2650 का ये रेजिस्टेंस लेवल है वो ब्रेक नहीं कर पा रहे, ठीक है। देखिए कितनी बार इसने ट्राई किया था बट ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है। इसका जो टाइम फ्रेम लिया आवरली टाइम फ्रेम में मैंने एनालिसिस किया हुआ है। अभी अभी भी देख सकते हो कि स्टॉक थोड़ा साइडवेज में ही चल रहा है। तो इसमें हम लोग बाई कब करेंगे, अगर ये 2650 के ऊपर हमको अगर मिलता है तब इसमें बाइंग की एंट्री कर सकते हो। और दूसरा जो एंट्री बाइंग का हमको एंट्री मिलेगा वो सपोर्ट के पास मिलेगा, जो सपोर्ट है 2525 से लेकर 2529 का। तो ये स्टॉक पे भी आपको ध्यान करना है। अभी इसमें कुछ नहीं करने का, सिर्फ सपोर्ट के पास अलर्ट लगा के रखने का है। अगर सपोर्ट के पास मिलता है, बुलिश कंफर्मेशन मिलता है, तब इस पर आप बाय करेंगे और जो आपका टारगेट रहेगा, जो रेजिस्टेंस है वो आपका टारगेट इसमें रहेगा एज ए स्विंग ट्रेडिंग में। तो ये थी आज की हमारी ipo stocks की स्विंग ट्रेडिंग की एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करिए। Thank you.